Hello friends, welcome back to my channel Stylo Rups. आज के इस वीडियो में मैं आपको रिव्यू करने वाली हूँ carmesi facial razor का, जो कि वुमेन के लिए आता है। गर्ल्स की गर्ल्स भी इसको यूज़ कर सकती हैं। यह इंस्टेंट और पेनलेस हेयर रिमूवल होता है, क्योंकि जैसे हम पार्लर में आईब्रो कराने जाते हैं या अपना फेशियल रेजर रिमूव करवाने जाते हैं तो उससे काफ़ी पेन होता है। जैसे हम थ्रेडिंग कराते हैं तो काफ़ी पेन होता है। तो ये कार्मेसी ने फेशियल रेजर मतलब कि लॉन्च किए हैं, जो आपके आईब्रो के लिए भी आता है, बॉडी रेजर भी आता है और आपके फेस के लिए भी आता है। तो जो ये रेजर है ये फेस के लिए रेजर है, इसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये क्या है, स्टेनलेस स्टील का बना होता है और इससे प्रिसीजन सेव होती है, एंटी स्लिप ग्रिप दी जाती है और प्रोटेक्टिव इसके साथ कैप मिलती है। सबसे पहले हम इसकी पैकेजिंग की बात कर लेते हैं। तो ये इस तरीके की पैकेजिंग आती है और यहाँ पर सारे इंस्ट्रक्शन सब कुछ यहाँ पर मेंशन किया रहता है। वीडियो पॉज करके आप यहाँ पर इसको पढ़ सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर इसको यूज़ करना है, कैसे यूज़ करने के बाद कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, उन सब के बारे में इसके पीछे मेंशन किया रहता है। तो जब आप इसको ओपन करते हैं तो इसके अंदर आपको थ्री रेजर्स मिलते हैं। इस तरीके के थ्री रेजर्स आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ये प्रोटेक्टिव कैप दी जाती है और यहाँ पर एंटी स्लिप ग्रिप दी जाती है, जिससे आप जब इसको पकड़ के यूज़ करते हैं तो इससे आप आसानी से अपने फेस पर शेविंग कर सकते हैं। यहाँ पर ये आपको कैप मिलती है। ये जो फेशियल रेजर है इसको इसमें स्टेनलेस स्टील का यूज़ किया गया है और जो ये ब्लेड दिए गए हैं वो जिग जैग पैटर्न के दिए गए हैं। आप देख सकते हैं, बहुत ही क्लियरली यहाँ पर विजुअल मैं कर रही हूँ। तो जब भी आप इनको यूज़ करें उसके बाद आप इसको साफ साफ करके अच्छे से क्लीन करके और इस कैप कैप की हेल्प से आप इसको बंद कर दें और फिर आप इसको नेक्स्ट टाइम यूज़ कर सकते हैं आराम से। तो इस तरीके के, और जो ये फेशियल रेजर होते हैं ये स्किन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा जेंटल रहते हैं। ये कार्मेसी बहुत अच्छा ब्रांड है और ये नॉन स्पॉन्सर्ड वीडियो है, ये मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जो भी इसके रेजर्स आते हैं काफ़ी अच्छे होते हैं, क्वालिटी भी काफ़ी इनकी अच्छी होती है और बिल्कुल भी हार्श नहीं होते हैं स्किन पर। बहुत ही ज़्यादा जेंटली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे फेस हमारा ज़्यादा सेंसिटिव होता है तो कोई भी प्रोडक्ट जैसे हम बाय करते हैं तो काफ़ी सोचना पड़ता है, और फिर खासकर फेशियल रेजर के लिए जिसमें कई सारे मिथ्स भी हैं कि जब आप इनको यूज़ करते हैं तो आपके फेस पर मोटे बाल निकल आते हैं, बहुत ही थिक बाल निकल आते हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। यह फेशियल रेजर उसी के हिसाब से बनाए गए हैं कि आपके स्किन पर जिस तरीके की आपकी ग्रोथ है उसी के अकॉर्डिंग आपके फेस पर बाल निकलेंगे। मतलब जैसे आपके पहले बाल निकलते थे उसके बाद भी जब आप इसको यूज़ कर लेंगे तो उसी तरीके के आपके बाल निकलेंगे, मोटे बाल बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे।
और इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। अगर कोई बिगनर्स ट्राई करना चाहता है तो सबसे अच्छा फेशियल रेज़र ये है। और भी कई सारे आते हैं पर मैंने इसको ट्राई करा है तो मुझे काफ़ी अच्छा इसके साथ मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। और अगर इसके प्राइस की बात करते हैं तो इसका जो प्राइस है वो वन नाइन्टी फोर रुपीज़ दिया गया है। तो वन नाइन्टी फोर है। मैंने इसको अमेज़ॉन से परचेज़ किया था। आप इसको फ्लिपकार्ट, नायका, अमेज़ॉन, पर्पल कहीं से भी आप इसको आसानी से परचेज़ कर सकते हैं। इनका फेशियल रेज़र भी आता है, इनका आईब्रो रेज़र भी आता है और इनका बॉडी रेज़र भी आता है। मतलब दो तीन टाइप के इन्होंने रेज़र लॉन्च किए हैं जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं। और इस तरीके से आप जब भी, अब इसको मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसको यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले आपको अपने फेस को बहुत ही अच्छे तरीके से कोई माइल्ड फेस वॉश से आपके अपने फेस को वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद आप अगर एक्सफोलिएट कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने स्किन को स्क्रब कर सकते हैं, तो आप अपनी स्किन को दो तीन मिनट आप अपनी स्किन पर स्क्रब कर लीजिए। तो उससे क्या होगा, जो भी डेड सेल्स होगी, जो भी धूल मिट्टी गंदगी होगी आपके फेस पर, वो आसानी से निकल जाएगी और आपकी जो स्किन होगी वो बहुत ही ज़्यादा क्लीन हो जाएगी। उसके बाद आपको अपने फेस पर एलोवेरा जेल अप्लाई करना है। एलोवेरा जेल अप्लाई करने के बाद फिर आपको इसको रेज़र को यूज़ करना है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि आप कैसे इसको यूज़ करें। सबसे पहले आप अपने फेस को बहुत अच्छे से वॉश कर लें। उसके बाद आपके पास जो भी एलोवेरा जेल है आप उसको अपने फेस पर अप्लाई कर लें। इस तरीके से आप अप्लाई कर लें। अप्लाई करने के बाद फिर आप, और जहाँ पे आपको जिस जगह पे पहले जिस जगह पे पहले रेज़र लगाना है उस वहाँ पर आप पहले अप्लाई कर लें। उसके बाद आप एलोवेरा जेल लगाते रहें और रेज़र को यूज़ करते रहें। तो इसको ये आपने एलोवेरा जेल लगा लिया, उसके बाद आपको नीचे की डायरेक्शन में इस तरीके से अपने हेयर्स को रिमूव करना है। आप इजीली देख पा रहे होंगे मैं कैसे रिमूव कर रही हूँ। इस तरीके से आपको अपने फेस के हेयर्स को रिमूव करना है। ये देख सकते हैं आप, बहुत ही इजीली बहुत ही अच्छे से आपके हेयर्स रिमूव हो जाते हैं। और जब रेज़र आप इस्तेमाल कर लें उसके बाद अपने जो फेस को बहुत अच्छे से आपको वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद कोई भी आपको अच्छा सा मॉइस्चराइज़र अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है। और कुछ कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप फेस रेज़र यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन तो सेंसिटिव होती है, सेंसिटिव जो फेस की स्किन होती है वो काफ़ी सेंसिटिव होती है। तो उसके बाद जब अगर आपके फेस पर पिंपल्स हैं, मुहासे हैं या मतलब कोई भी आपको आपकी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव स्किन है तो आप बहुत ज़्यादा प्रेशर से ना यूज़ करें। अगर पिंपल्स हैं तो आप बिल्कुल फेस रेज़र बिल्कुल भी अपने फेस पर यूज़ ना करें। और जब भी आप अपने फेस पर फेस रेज़र यूज़ करते हैं उसके कम से कम चौबीस घंटे तक आपको अपने फेस पर मेकअप अप्लाई नहीं करना है। अगर आप को करना ही है तो आप ट्वेल्व आवर्स तक तो आप बिल्कुल मत करिए, उसके बाद आप अपने फेस पर मेकअप यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि हमारी जो स्किन होती है वो उसमें डेड सेल्स हट जाती हैं, हेयर रिमूव हो जाते हैं, तो ओपन पोर्स हो जाते हैं, तो क्या काफ़ी दिक्कत आती है। फिर वो मेकअप जो होता है वो हमारी स्किन पर रिएक्ट करता है, तो इसलिए हमें मेकअप चौबीस घंटे तक बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। यहाँ पर आपको ये कैप मिलती है, जिससे जब भी आप इसको यूज़ करें इसको वॉश करके सुखा के फिर इसको कैप लगा के रखते हैं। ये कैप इसलिए दी जाती है कि ये जो आपका ब्लेड है वहाँ पर धूल मिट्टी के कण ना जमा हो जाए। और इसके जो ब्लेड हैं वो भी काफ़ी शार्प है, देख सकते हैं आप। इसके ब्लेड जो दिए गए हैं वो भी काफ़ी शार्प दिए गए हैं। और बस कुछ बातों का आप यहाँ पर कुछ क्वेश्चन, कुछ ध्यान रखने की चीज़ें दी गई हैं। If you experience any irritation stop using the razor immediately. अगर आप रेजर को यूज़ करते हैं और आपकी स्किन में कुछ इरिटेशन सी होती है तो आप उसको तुरंत बंद कर दें। Handle the blade gently to avoid any bruises, मतलब कि जब आप इसको यूज़ करते हैं उसके बाद आपको कैप लगाना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। वॉश the blade, पहले ब्लेड को वॉश कर लें, डिसइनफेक्ट कर लें आफ्टर एवरी यूज़। जितनी बार आप ब्लेड यूज़ करते हैं उसके बाद आपको उसको डिसइनफेक्ट करना है, उसके बाद आपको उसको ड्राई करके फिर आपको कैप लगा देनी है, फिर नेक्स्ट टाइम आपको उसको यूज़ करना है। Don't use if you have acne, अगर आपके एक्ने पिंपल्स हैं, स्किन ब्रेकआउट्स हैं और इन्फ्लेमेशन है तो आप इसको बिल्कुल भी यूज़ ना करें। और बस यही सब इसमें दिया गया है। और इसकी जो शेल्फ लाइफ दी गई है वो सिक्स ईयर की दी गई है, सिक्स ईयर तक आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर इस, इसका यूज़ करने का तरीका भी बताया गया है। आप अगर चाहें तो मैं यहाँ पर लगा दूँगी, इसकी जो फ़ोटो लगा दूँगी, तो आप इसको ईज़िली पढ़ सकते हैं कि आप इसको कैसे यूज़ करें। वैसे मैंने यूज़ करने का तरीका बता ही दिया है, तो आप उसी के हिसाब से इसको यूज़ कर लें। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा इस रेज़र के साथ में। तो और ये नॉन स्पॉन्सर्ड वीडियो है, तो आप ये मत सोचिए कि मैं किसी उसका प्रमोशन कर रही हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो मैं आपके साथ इसको शेयर कर रही हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपनी फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कर देना। और बस कुछ बातों का ध्यान रख के आप इस रेज़र को आसानी से यूज़ कर सकते हैं। बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.